मैं वीरेंद्र सिंह पाल, किसान कोल्ड स्टोरेज की तरफ से एवं एसडी कोल्ड स्टोरेज की तरफ से अपने समस्त क्षेत्रीय किसान भाई व्यापारियों को दीपावली, धनतेरस, भैया दूज की हार्दिक शुभकामनाएँ बधाई देता हूँ।
देखो, दीपावली के बाद फिर आप लोगों को एक बार मौका मिलेगा। आलू के जो भाव थे एक बार फिर से वापस होंगे। एक बार फिर आपको मौका मिलेगा। आप कैसे बिक्री करते हैं, कब करते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। इस समय कानपुर की मंडी में किसी प्रकार का कोई भी सिंगल बैलेंस नहीं है। कानपुर की मंडी सोमवार को खुलेगी। सोमवार को क्या रेट खुलेगा सबसे पहले आपको इस चैनल पर मिलेगा। रही बात अभी फिलहाल में हर जगह पे आलू की जो क्षमता है, जैसे कि कन्नौज एरिया में आलू की जो निकासी है वो 80 परसेंट हो गई है, शेष 20 परसेंट आलू बचा है, उसमें से 8 परसेंट आलू बिवाई में जाएगा, बुवाई में जाएगा। उसके बाद जो आलू आपका बच रहा है 10 से लेकर के 12 परसेंट, वो आराम से पूरा आपको नवंबर महीना मिला है। ऐसे में लास्ट में आलू कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे में आलू के जो बाजार हैं वो और भी टाइट हो सकते हैं, लेकिन वो आपकी किस्मत की बात है। किसान ने कभी भी आलू तेजी में नहीं बेच पाया है। जैसा कि आपको पता होना चाहिए, ये पूरी साल तेजी की रही, लेकिन किसान भाई ने आलू अपना तेजी में नहीं बेच पाया। लेकिन अब की बार ऐसा मौका मत गंवाना। जैसे ही लगे अब आलू का भाव अच्छा मिल रहा है, बेच लेना, क्योंकि अब आप लोगों को आलू की बिक्री के लिए इंतजार नहीं करना है। आपके पास ओनली नवंबर महीना बचा हुआ है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जानते हैं क्या कुछ पोजीशन है इस समय आलू की, पंजाब की, ऊना होशियारपुर की, वेस्ट बंगाल की, यूपी की, कन्नौज फर्रुखाबाद की।
Messrs Prabhat traders and supplier से प्रोपराइटर प्रवीण कुमार गुप्ता, धनतेरस, दीपावली, भैया दूज, छठ पूजा तक की हार्दिक शुभकामनाएँ सभी किसान भाइयों को।
जय जवान जय किसान, नमस्कार, दुआ सलाम। कैसे हो आप सभी लोग? आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे हो। आज की इस वीडियो में बंगाल और पंजाब, हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश के आलू की क्या कुछ पोजीशन है और क्या आगे देखने को मिलेगी, कितना आलू शेष बचा हुआ है, निकल पाएगा या नहीं निकल पाएगा, आलू कहाँ कहाँ पर कम पड़ेगा और कहाँ कहाँ पर आलू पर्याप्त है, ये चीज़ हम लोग इस वीडियो में जानते हैं। अगर आप लोग ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हो तो फेसबुक पेज को फॉलो कर लो और यूट्यूब पर देख रहे हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बंगाल से।
देखिए, अभी जब हम बंगाल में बात किया तो बंगाल में पता चला, मैंने वेस्ट बंगाल के कई ज़िलों में बातचीत की। आपको जो पोजीशन बता रहा हूँ वो वेस्ट बंगाल के जैसे कि बर्धमान, बांकुड़ा, हुगली आसपास के जो लगभग चार पाँच ज़िले हैं उसकी बता रहा हूँ। वहाँ पर बात करने के बाद में पता चला कि आज एक नवंबर 2024 को आलू की निकासी लगभग 75 परसेंट के आसपास का अनुमान लगाया गया। इसमें एक दो परसेंट ऊपर नीचे भी हो सकता है। लगभग 75 परसेंट आलू की निकासी का अनुमान लगाया गया। शेष आलू लगभग 25 परसेंट बचा है। तो यहाँ पर जो शेष आलू 25 परसेंट लगभग बचा है, उसकी अगर बात की जाए तो उसके लिए पूरा नवंबर महीना है, पूरा 30 दिन है। अगर रोज एक परसेंट आलू का एवरेज निकाला जाएगा तो मान के चलिएगा पूरे नवंबर में आलू आराम से निकल जाएगा। मतलब आलू बचा है 25 परसेंट और 30 दिन है, और एक दिन में एक परसेंटेज का रेशियो निकाला जाएगा तो भी आलू आराम से निकल जाएगा, लास्ट में जाकर के कम पड़ जाएगा। वेस्ट बंगाल में आप लोगों को मैंने वेस्ट बंगाल से ग्राउंड रिपोर्ट करके दिखाया था और उसी टाइम आपको बताया था कि वेस्ट बंगाल में लास्ट के टाइम पर आलू कम पड़ सकता है। अब वही हमारे आंकड़े बता रहे हैं कि वेस्ट बंगाल में आलू लास्ट में शॉर्ट हो सकता है। आपको बता देना चाहता हूं, यहां पर जो कच्चे सीजन की आलू की बुवाई होती है वो आज से 10 दिन पहले होनी चाहिए थी। मतलब कि 20 अक्टूबर से स्टार्ट हो जाती है कच्चे सीजन की आलू की बुवाई। वहां पर पुखराज आलू की वो भी बहुत कम परसेंटेज में होती है, इक्का दुक्का परसेंटेज में, ज़्यादा नहीं होती है। लेकिन इस बार वहां पर बारिश के चलते कच्चे सीजन में जो आलू लगाया जाता था, जैसे कि पुखराज इत्यादि और भी, वो भी नहीं लग पाए हैं। कच्चे सीजन का आलू वेस्ट बंगाल में नहीं लग पाया।
वहाँ पर 15 से 20 दिन लेट हो गया कच्चे सीजन का आलू। अब वहाँ पर कच्चा और पक्का एक साथ हो गया है। मौसम ठीक ठाक चल रहा है। वेस्ट बंगाल में इस समय आलू के जो भाव हैं, तेरह सौ अस्सी रुपए से लेकर के चौदह सौ रुपये प्रति पैकेट के हिसाब से बिक रहा है। साथ ही सूचना है कि आलू कम पड़ने का डर सता रहा है, ऐसे में आलू में और भी करंट देखा जा सकता है। वेस्ट बंगाल में जो आलू 25 परसेंट बचा है, उसमें से मान के चलिएगा लगभग लगभग पाँच परसेंटेज से लेकर के छः परसेंट आलू बुवाई में चला जाएगा। बचा बीस परसेंट तीस दिन में, एक परसेंट का रेशो निकालेंगे फिर भी बीस दिन में निकल जाएगा। ऐसे में आलू कम पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है और आलू के भाव भी बढ़ सकते हैं वेस्ट बंगाल में। अब वेस्ट बंगाल की बात को करते हैं क्लोज। अब बात करते हैं ऊना होशियारपुर की। ऊना होशियारपुर में बात करने के बाद में पता चला कि यहाँ पर क्षेत्रों में अलग अलग एरिया में इक्का दुक्का खेतों में खुदाई चल रही है। खुदाई वही किसान वही लोग कर रहे हैं जिन्होंने अगैती आलू लगाया था। गर्मी के चलते, टेम्परेचर के चलते उनका आलू अच्छा नहीं हुआ, बेरा बेरा जमा था। इस वजह से उनको मजबूरन में पूरा टाइम होने पर आलू की खुदाई करनी पड़ रही है। जो लोग आलू की खुदाई कर रहे हैं उनका साइज अच्छा नहीं बना है, बहुत गोली साइज का आलू निकल रहा है। रही बात रही बात आलू की पैदावार की, वहाँ पर जहाँ पर निकलना चाहिए था पूरा, जैसे कि उन लोगों ने बताया कि जिस हिसाब से निकलना चाहिए था उसका एक हिस्सा भी नहीं निकल रहा है। जैसे कि वहाँ पर लगभग लगभग जो है एक कनाल में लगभग लगभग आठ कट्टे बोए जाते हैं और यहाँ पर इस समय निकल रहे हैं, मान के चलिएगा आपका पाँच छः कट्टे, बड़ी मुश्किल से आठ कट्टे, मतलब जितना बोया जा रहा है उतना निकाले ले रहे हैं। मतलब पुराने आलू से नया आलू बदला गया है। ऐसे में फिलहाल में ये तो टक्कर फोर आलू की खुदाई हो गई है, इससे आप लोगों को घबराना नहीं है और ना ही तो इतनी जल्दी कोई खुदाई होने वाली है।
अभी खुदाई होने में बहुत समय बाकी है। ऊना होशियारपुर की आलू की खुदाई सही रूप से पाँच तारीख के बाद से टकर फोर टकर फोर शुरुआत हो जाएगी और पंद्रह बीस नवंबर से बहुत अच्छे से स्टार्टिंग होने लगेगा। अभी फ़िलहाल में जो ऊना होशियारपुर में आलू की खुदाई चल रही है, उसका भाव 1800 से लेकर के छब्बीस सौ रुपये प्रति पैकेट के हिसाब से बिक रहा है। मतलब कोई अठारह सौ रुपये बिक रहा, कोई बाईस सौ रुपये बिक रहा, कोई चौबीस सौ रुपये बिक रहा, कोई पच्चीस सौ रुपये बिक रहा, कोई छब्बीस सौ रुपये बिक रहा। मतलब जितनी गिनती बताई है चार पाँच खेतों की, चार पाँच खेत ही खुद रहे हैं, ज़्यादा खेत अभी खुद भी नहीं रहे हैं। ज़्यादा खेत स्टार्टिंग हो गए पाँच नवंबर से और फिर उससे ज़्यादा होंगे पंद्रह नवंबर से, फिर उससे ज़्यादा होंगे बीस नवंबर से, फिर जा कर के तीस नवंबर के बाद आराम से खुदा खुदाई जो है चालू रहेगी, फिर जा कर के चलेगा। अभी कोई खास ज़्यादा आलू नहीं आ और इससे कोई फ़र्क भी नहीं पड़ेगा। अच्छा साइज़ का नहीं है, गोली टाइप का निकल रहा है, रोगीला आलू निकल रहा है, गर्मी के चलते अच्छा आलू नहीं बन पाया। अब अगर बात करेंगे उत्तर प्रदेश, कन्नौज, फर्रुखाबाद, मैनपुरी इत्यादि लोकल के जिलों की, तो यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ कि अभी फ़िलहाल में कोल्ड स्टोरों में बिक्री बिल्कुल नहीं है, बिक्री बिल्कुल बंद है। कोल्ड स्टोरों में बिक्री सोमवार से शुरुआत होगी, बिल्कुल बिक्री नहीं चल रही है, सोमवार से बिक्री की शुरुआत हो जाएगी। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर आलू के भाव को, भाव क्लियर होगा सोमवार को। भाव का अभी बिक्री बिल्कुल बंद है, सोमवार को खुलेगा तो सोमवार को पता चलेगा। लेकिन सफ़ेद आलू साढ़े सात सौ से लेकर के आठ सौ रुपये प्रति पैकेट किसान का दाम, लाल गोल वाले आठ सौ से लेकर के साढ़े आठ सौ, कोई बढ़िया सिंदूरी तो नौ सौ रुपये पैकेट किसान का दाम, न्यू हाईलैंड आलू यहाँ पर नौ सौ से लेकर के एक हज़ार पचास रुपये प्रति पैकेट किसान का दाम, कोई बढ़िया वीआईपी होगा तो उससे ऊपर भी बिकेगा। रही बात आपकी कानपुर मंडी की, तो कानपुर मंडी में इस समय किसी प्रकार का कोई भी बैलेंस नहीं है, मंडी बिल्कुल साफ है। अभी फिलहाल में शुक्रवार, शनिवार, इतवार को मंडी बंद है, सोमवार को मंडी खुलेगी। सोमवार को मंडी खुलेगी, सोमवार को आलू की अच्छे से बिक्री होगी। सोमवार को क्या कुछ भाव खुलता है वो आप लोगों को आने वाले वीडियो में बता देंगे। अब बात मुद्दे की करते हैं। दीपावली के बाद आलू कम पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, आलू के अच्छे भाव मिल जाएंगे। एक बार बाजार फिर।